इस वक्त की बड़ी खबर बता रहे हैं। जी हाँ, ये खबर नई दिल्ली से आ रही है। सोनिया गांधी ने कांग्रेस वर्किंग कमेटी की बैठक बुलाई है। दिवाली के बाद ये बैठक होनी है, जिस पर कांग्रेस अध्यक्ष चुनाव को लेकर चर्चा होनी है। कब चुनाव होगा और इसके लिए चुनाव प्रक्रिया क्या होगी, इन सब तमाम मुद्दों पर चर्चा होगी। आपको बता दें, राहुल गांधी के नाम को तय माना जा रहा है। कांग्रेस अध्यक्ष के लिए राहुल गांधी का नाम तय माना जा रहा है, केवल इस पर मुहर लगाना बाकी है, औपचारिकता ही रह गई है राहुल गांधी के नाम को लेकर। आपको बता दें, इस पर सभी राज्यों के प्रदेश कांग्रेस कमेटी ने राहुल गांधी के नाम पर मुहर लगा दी गई है, केवल औपचारिकता ही बाकी है। साथ ही कई प्रदेशों में कांग्रेस अध्यक्ष को ले के नामों को लेकर भी चर्चा होनी है। छत्तीसगढ़ में भूपेश बघेल का नाम तय माना जा रहा है, क्योंकि अभी पुनिया ने पिछले दौरे पर ही भूपेश बघेल के नाम पर मुहर लगा दी थी। उन्होंने कहा था कि केंद्रीय कमेटी जो फैसला करेगी वही अंतिम निर्णय होगा। इसी के साथ भूपेश बघेल का नाम राहुल गांधी को प्रस्तावित किया गया था, जिन्होंने सहमति जता दी है। खबरों के अपडेट्स के लिए देखते रहिए Glibs dot in.
For more information, log on to www.glibs.in.